Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. प्यारे दोस्तों, बात करेंगे B.Ed fourth semester according to Kanpur University fourth semester में जो आपका पेपर सेकंड है, भारत में शिक्षा के समकालीन मुद्दे, concurrent issues of education in India, यह आपका सेकंड पेपर है जो आपका 31 जुलाई को इसका एग्जाम लगा हुआ है। ठीक है, और ये वन लीनियर क्लास रहेगी या यूँ कह सकते हैं कि हमारे शॉर्ट नोट्स रहेंगे। ओके, इसमें हम लोग पॉइंट टू पॉइंट डिस्कस करेंगे। एंड आपसे बताते चलें कि अगर आपने आज तक सेकंड पेपर का कुछ भी नहीं पढ़ा है और सिर्फ ये क्लास आप देख लेते हैं पूरी, तो डेफिनेटली आपका पूरा पेपर बहुत अच्छा जाएगा, क्योंकि ये वो क्लास है जिसमें अगर आप अच्छे तरीके से इसको समझ लेते हैं, पढ़ लेते हैं, पूरा पेपर आपको यहीं से मिलने वाला है। तो आइए शुरू करते हैं। और देखिए, आपका जो फर्स्ट पेपर है, जितना हम लोगों ने पढ़ा, जितना आपने पढ़ा, तो वहीं से पूरा पेपर मिला है। एंड सेकंड पेपर में भी जितना हम लोगों ने कवर किया है आज तक और जितना आज हम इस क्लास में पढ़ने वाले हैं, पूरा पेपर आपको यहीं से देखने को मिलेगा। देखिए, चैप्टर वाइज हमने इसके जो है वन लीनियर निकाले हुए हैं। ये जो पीडीएफ है वो तो पेड फ्रेंड्स को बहुत पहले ही फॉरवर्ड कर दी गई थी, आपके पास अब आ रही है। देखिए, पहला पॉइंट कहता है, चैप्टर फर्स्ट है हमारा। देखिए, प्राथमिक शिक्षा का अर्थ क्या होता है? प्राथमिक शिक्षा का अर्थ होता है प्रारंभ में दी जाने वाली शिक्षा। जो शिक्षा शुरुआत में दी जाती है, प्रारंभ में दी जाती है, वो हमारी प्राथमिक शिक्षा होती है। प्राथमिक शब्द का अर्थ होता है प्रारंभिक या मुख्य या फिर बुनियादी। प्राथमिक शिक्षा का अर्थ प्रारंभिक शिक्षा या मुख्य शिक्षा या बुनियादी शिक्षा होता है। छः वर्ष से चौदह वर्ष तक की अवस्था बालकों के लिए महत्वपूर्ण बुनियादी अवस्था मानी जाती है। छः वर्ष से लेकर के चौदह वर्ष तक की जो अवस्था है, ये बालकों के लिए महत्वपूर्ण बुनियादी अवस्था मानी जाती है। एंड प्राथमिक शिक्षा संपूर्ण शैक्षिक व्यवस्था का प्रथम सोपान है। तो आपसे क्वेश्चन पूछ लेगा, संपूर्ण शैक्षिक व्यवस्था का प्रथम सोपान क्या है? तो आप बताएंगे प्राथमिक शिक्षा। क्या बताएंगे? प्राथमिक शिक्षा। पाँच वर्ष की उम्र तक के बच्चों का मस्तिष्क 90% विकसित हो चुका होता है। कितने वर्ष तक के बच्चों का? तो पाँच वर्ष तक की उम्र के जो बच्चे होते हैं उनका मस्तिष्क 90% विकसित हो चुका है, 10% फिर वो बाद में विकसित होता रहता है। सन 1937 में गांधी जी ने बुनियादी शिक्षा की राष्ट्रीय शिक्षा योजना प्रस्तुत की थी। जो बुनियादी शिक्षा है, इसका प्रतिवेदन जो है कब आया? 1937 में। ठीक है, किसने किया? गांधी जी ने किया। ओके, जिसमें सात वर्ष से सत्रह वर्ष तक की आयु वर्ग के बालकों की कक्षा एक से आठ तक की शिक्षा को अनिवार्य और निःशुल्क करने का प्रस्ताव किया गया था। ओके, जो शिक्षा नीति जो गांधी जी ने अपनी जो शिक्षा दी बुनियादी शिक्षा की जो राष्ट्रीय योजना तैयार की वो 1937 में आई थी। ओके, प्राथमिक विद्यालयों से जुड़ी कक्षा 6 से 8 तक की शिक्षा को उच्च प्राथमिक शिक्षा कहा जाता है। देखिए, कक्षा 1 से 5 तक हमारी पूर्व प्राथमिक हो गई और दूसरी जो प्राथमिक शिक्षा है वो हमारी 6 से 8 तक हो गई, या इसको उच्च प्राथमिक भी कहते हैं। माध्यमिक विद्यालयों से जुड़ी कक्षा 6 से 8 तक की शिक्षा को निम्न माध्यमिक शिक्षा कहते हैं। ठीक है, इसको उच्च प्राथमिक और निम्न माध्यमिक कहते हैं कक्षा 6 से 8 तक के कक्षा को। देखिए, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 में जिस शैक्षिक संरचना को निर्धारित किया गया वह हमारी ten plus two plus three है। इस संरचना के अनुसार 5 वर्ष का प्राथमिक स्तर, 3 वर्ष का उच्च प्राथमिक स्तर और 2 वर्ष का हाई स्कूल स्तर होगा। ठीक है, इसमें हमारा 5 वर्ष का प्राथमिक स्तर होगा और 3 वर्ष का उच्च प्राथमिक स्तर होगा और फिर 2 वर्ष का हाई स्कूल होगा। तो 5 3 8 2 10 हो गया। इसके बाद फिर 2 वर्ष का उच्चतर माध्यमिक स्तर, ये हमारा जो है वो उच्चतर माध्यमिक स्तर हो गया। और फिर बचा 3, अर्थात इंटरमीडिएट स्तर, और उसके बाद 3 वर्ष का स्नातक पाठ्यक्रम होगा। ये हमारा 3 वर्ष का स्नातक पाठ्यक्रम हो गया। ओके, नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में स्कूली शिक्षा के लिए जिस शैक्षणिक संरचना को निर्धारित किया गया है वह हमारी 5 3 3 3 4 है। ये 3 से 18 वर्ष तक की आयु वाले बच्चों को शामिल करता है। ओके, अब देखिए, जैसे इसमें हमारा ये जो दिया गया है 5 3 3 4, इसकी 4 स्टेजेस हैं। फिर पहली 5 है, फिर 3 है, फिर 3 है, फिर 4 है। देखिए, 5 वर्ष की आधारभूत अवस्था जिसको फाउंडेशनल स्टेज कहते हैं या फाउंडेशन स्टेज कहते हैं। अब इसमें 5 साल में आएगा क्या क्या, इसमें 3 साल का तो प्री प्राइमरी आ जाएगा और स्कूल आ जाएगा और फिर ग्रेड 1 और 2 आ जाएंगे। तो 3 और 2 ये कितने हो गए, 5 साल हो गए। 3 वर्ष की प्रीपेरेटरी स्टेज, 3 वर्ष की प्रीपेरेटरी स्टेज आ गई। इसमें 3 कक्षा जैसे ग्रेड 3 4 5 इसमें आ गए। फिर 3 वर्ष की मध्य होगी या उच्च प्राथमिक अवस्था होती है जिसमें फिर 3 आपके 6 7 8 आ गया। ठीक है, और 4 वर्ष की उच्च, ये चौथा स्तंभ देखिए, इसको उच्च 4 वर्ष की उच्च हो गया या फिर माध्यमिक कह सकते हैं। इसमें आपका 9 10 11 12 आ जाएगा। ओके, तो ये हमारा इसका पूरा स्वरूप ये वाला है। ठीक है, इतना इसको आप समझ सकते हैं। आगे बढ़ेंगे, अब बात आती है वैदिक काल की। हमने खूब पढ़ा पेपर 1 में वैदिक काल। आइए देखिए, वैदिक काल में शिक्षा जो थी वो गुरुकुलों में दी जाती थी। बालक की शिक्षा का आरंभ 5 वर्ष की अवस्था में उपनयन संस्कार से होता था। शिक्षा का माध्यम संस्कृत था। शिक्षक जो शिक्षण प्रणाली थी वो हमारी मौखिक थी। वैदिक काल की अगर बात करें वैदिक काल में शिक्षा मठों में दी जाती थी। प्राथमिक शिक्षा का आरंभ पब्जा या प्रव्रज्या संस्कार से होता था। शिक्षण प्रणाली मौखिक ही थी। शिक्षा का माध्यम लोक भाषा या पाली था। ओके, आगे बढ़ जाते हैं। क्वेश्चन है, प्रसिद्ध चीनी यात्री ह्वेनसांग ने लिखा है कि प्राथमिक शिक्षा के अंतर्गत बालकों को छह माह तक सिद्धिरस्तु का अध्ययन कराया जाता था। फिर इसके बाद हमारा मुस्लिम काल आता है। मुस्लिम काल में प्राथमिक शिक्षा मकतबों में दी जाती थी। मुस्लिम काल में जो प्राथमिक शिक्षा थी वो मकतबों में दी जाती थी। उच्च शिक्षा मदरसों में दी जाती थी। मकतबों में मुल्ला मौलवी शिक्षण कार्य करते थे। मकतब में प्रवेश के समय बिस्मिल्लाह की रस्म कराई जाती थी। बिस्मिल्लाह की रस्म तब होती थी जब बालक चार वर्ष चार माह चार दिन का हो जाता था। मकतब में सबसे पहले लिपि का ज्ञान कराया जाता था। मकतबों में उच्चारण और लिखने पर विशेष बल दिया जाता था। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत में आधुनिक प्राथमिक शिक्षा प्रारंभ करने का श्रेय ईसाई मिशनरियों को जाता है। प्रसिद्ध समाज सुधारक राजा राममोहन राय ने 1819 में कलकत्ता में कलकत्ता विद्यालय समाज की स्थापना राजा राममोहन राय ने की थी 1819 में। ओके, सन अठारह सौ सत्तावन में भारत में अंग्रेजों के विरुद्ध क्रांति हुई। अठारह सौ उनसठ में सरकार ने प्राथमिक शिक्षा कर लगाया। सन अठारह सौ बयासी में विलियम हंटर की अध्यक्षता में भारतीय शिक्षा आयोग की नियुक्ति की गई। ये वो पॉइंट्स हैं जो बहुत अहम हैं, रट लीजिएगा। सन 1899 में लॉर्ड कर्जन भारत का वायसराय बन करके आया। गोखले ने 16 मार्च 1911 को केंद्रीय धारा सभा में अपना प्राथमिक शिक्षा संबंधी विधेयक प्रस्तुत किया। किसने? गोखले ने। कब? 16 मार्च 1911 को केंद्रीय धारा सभा में अपना प्राथमिक शिक्षा संबंधी विधेयक प्रस्तुत किया था। सन 1926 में असम में, कहाँ की बात है? असम में प्राथमिक शिक्षा को अनिवार्य बनाने के लिए अधिनियम पारित किया गया। और नेक्स्ट पॉइंट है कि सन 1937 में 11 प्रांतों में उत्तरदायी सरकारों की स्थापना करके स्थानीय स्वशासन की नींव रखी गई 1937 में, वो भी 11 प्रांतों में। 1 जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन को अखिल भारतीय प्राथमिक शिक्षा परिषद की स्थापना की गई। अखिल भारतीय प्राथमिक शिक्षा परिषद की स्थापना 1 जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन को की गई। फर्स्ट चैप्टर हमारा खत्म होता है, चैप्टर सेकंड की बात करेंगे। चैप्टर सेकंड कहता है शिक्षा के तीन स्तर माने गए हैं, प्राथमिक स्तर, माध्यमिक स्तर और उच्च स्तर। माध्यमिक शिक्षा के अंतर्गत 14 से 18 वर्ष के बालक व बालिकाएं कक्षा छः नौ से 12 तक की शिक्षा प्राप्त करते हैं। उम्र उनकी 14 से 18 वर्ष होती है और कक्षाएं उनकी 9 से 12 होती हैं। कक्षा 9 एवं 10 को उच्च माध्यमिक तथा 11 और 12 को उच्चतर माध्यमिक स्तर कहा जाता है। पॉइंट टू बी नोटेड, कक्षा 9-10 को उच्च माध्यमिक और ग्यारह बारह को उच्चतर माध्यमिक स्तर कहा जाता है। अगला स्टेटमेंट है कार्टर वी गुड के अनुसार। कार्टर वी गुड कहते हैं माध्यमिक शिक्षा शिक्षा का वह समय है जो सामान्यतः चौदह से अठारह वर्ष के आयु वर्ग के बालकों के लिए होता है। ऐसा स्टेटमेंट कार्टर वी गुड के अनुसार दिया गया है। भारत सरकार ने भारतीय शिक्षा पर समग्र रूप से विचार करने के लिए सन उन्नीस सौ चौंसठ में डॉक्टर दौलत सिंह कोठारी की अध्यक्षता में भारतीय शिक्षा आयोग का गठन किया था। भारत सरकार ने भारतीय शिक्षा की समग्र रूप से विचार करने के लिए सन उन्नीस सौ चौंसठ में भारतीय शिक्षा आयोग का गठन किया, जिसके अध्यक्ष डॉक्टर दौलत सिंह कोठारी थे। नेक्स्ट पॉइंट कहता है भारत में माध्यमिक शिक्षा के विकास को दो भागों में विभाजित किया जा सकता है। भारत में माध्यमिक शिक्षा के विकास को कितने भागों में? दो भागों में विभाजित किया जा सकता है। पहला हमारा स्वतंत्रता प्राप्ति के पूर्व माध्यमिक शिक्षा क्या थी, जब हमको स्वतंत्रता नहीं मिली थी उससे पहले माध्यमिक शिक्षा का क्या स्वरूप था, क्या स्थिति थी। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद माध्यमिक शिक्षा का क्या हाल रहा, क्या उसकी कंडीशन रही, है ना, क्या स्वरूप रहा, इसको इस तरीके से हम दो भागों में बांट सकते हैं। देखिए, सन अठारह सौ बावन में देश में मान्यता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों की संख्या बत्तीस थी। कितनी? अठारह सौ बावन में पूरे देश में जो मान्यता प्राप्त माध्यमिक विद्यालय थे उनकी संख्या केवल बत्तीस थी। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद ताराचंद समिति उन्नीस सौ अड़तालीस ने माध्यमिक विद्यालयों को बहुमुखी बनाने की संस्तुति की थी। किसने? ताराचंद समिति ने उन्नीस सौ अड़तालीस में। राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद एन सी ई आर टी ने उन्नीस सौ पचहत्तर में the curriculum for the ten year school नामक दस्तावेज तैयार किया था। किसने? एन सी ई आर टी ने। कब किया? उन्नीस सौ पचहत्तर में तैयार किया था। परीक्षाओं और मूल्यांकन का उद्देश्य छात्रों की शैक्षणिक उपलब्धियों और बौद्धिक प्रगति की जांच करना है। परीक्षाओं और मूल्यांकन का उद्देश्य क्या है? छात्रों की शैक्षणिक उपलब्धियों और बौद्धिक प्रगति की जांच करना। लगभग आधी शताब्दी से परीक्षा को भारतीय शिक्षा का एक निकृष्टतम तत्व स्वीकार किया गया है, ऐसा राधाकृष्णन आयोग में कहा गया है। वर्तमान परीक्षा प्रणाली छात्रों की मानसिक और साहित्यिक उपलब्धियों की ही जांच करती है, इसमें विश्वसनीयता का अभाव है, ऐसा मुदालियर आयोग में कहा गया है। आइए एन ई पी दो हज़ार बीस के अनुसार माध्यमिक स्तर की शिक्षा से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स हैं, उनकी बात कर लेते हैं। देखिए, जहां तक संभव हो कम से कम कक्षा पाँच तक शिक्षा का माध्यम घर की भाषा होनी चाहिए, यानी मातृभाषा होनी चाहिए, स्थानीय भाषा होनी चाहिए, क्षेत्रीय भाषा होनी चाहिए। ये बात कही गई है कि कम से कम कक्षा पाँच तक बच्चे को उसकी घर की भाषा में यानी कि उसकी मातृभाषा में सिखाओ पढ़ाओ।
त्रिभाषा फॉर्मूले को लागू किया जाना जारी रहेगा, हालांकि तीन भाषा के फॉर्मूले में लचीलापन रखा जाएगा और किसी भी राज्य पर कोई भाषा थोपी नहीं जाएगी। बच्चों द्वारा सीखी जाने वाली तीन भाषाओं के विकल्प, देखिए यहीं से क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है, ठीक है, तो पॉइंट्स को बहुत डीप समझिएगा आप। बच्चों द्वारा सीखी जाने वाली तीन भाषाओं के विकल्प राज्यों, क्षेत्रों और निश्चित रूप से छात्रों के स्वयं के होंगे। ओके, जिनमें से, जिनमें कम से कम तीन में दो भारतीय भाषाएं होंगी। मिडिल स्कूल पर कोडिंग संबंधी गतिविधियां आरंभ की जाएंगी। मिडिल स्कूल पर कोडिंग संबंधी गतिविधियां आरंभ की जाएंगी। ये बात किसमें कही गई है, किस शिक्षा नीति में कही गई है? ये बात एनईपी 2020 में कही गई है। कक्षा छः से आठ के सभी विद्यार्थी शिक्षा ग्रहण करने की अवधि में दस दिन के बस्ता रहित पीरियड में भाग लेंगे, जिसमें बालक जो है वो बस्ता रहित यानी कि विदाउट बैग स्कूल जाएंगे, बिना बस्ते के। तब वे स्थानीय व्यावसायिक विशेषज्ञ जैसे बढ़ई, माली, कुम्हार आदि के साथ प्रशिक्षु के रूप में काम करेंगे। विश्वविद्यालय प्रवेश परीक्षा संपूर्ण देश में एक समान होगी। क्या लिखा है? विश्वविद्यालय जो यूनिवर्सिटी में हम एडमिशन लेते हैं उसकी जो एडमिशन प्रोसेस रहेगा वह पूरे देश में एक जैसा रहेगा। इसे राष्ट्रीय प्रशिक्षण agency NTA, national test agency द्वारा साल में दो बार करवाया जाएगा। छात्रों की प्रगति के मूल्यांकन तथा छात्रों को अपने भविष्य से जुड़े निर्णय लेने में सहायता प्रदान करने के लिए कृत्रिम बुद्धिमत्ता पर आधारित सॉफ्टवेयर का प्रयोग किया जाएगा, जिसको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कहा जाएगा, एआई। बुनियादी सुविधाओं से वंचित क्षेत्रों एवं समूहों के लिए बालक बालिका समावेशी कोष और विशेष शिक्षा जोन की स्थापना भी की जाएगी। ओके, यहाँ से अगर पॉइंट्स अगर ज़्यादा घुमा के नहीं पूछेगा तो ये पूछ लेगा कि ये पॉइंट, ये बात किस शिक्षा नीति के तहत कही गई थी। आइए चैप्टर थ्री को समझते हैं। देखिए चैप्टर थ्री में बात होगी उच्च शिक्षा की। पहले चैप्टर में बात हो रही थी प्राथमिक शिक्षा की, दूसरे चैप्टर में बात हुई माध्यमिक शिक्षा की, तीसरे चैप्टर में बात होगी उच्च शिक्षा की। उच्च शिक्षा का अर्थ है ऊंची शिक्षा, अर्थात शैक्षिक संरचना के विभिन्न स्तरों में सबसे ऊंचे स्तर की शिक्षा को हम उच्च शिक्षा कहते हैं। उच्च शिक्षा का अर्थ श्रेष्ठ होता है, श्रेष्ठ शिक्षा होता है। देखिए फिर एक स्टेटमेंट है जो कि बहुत प्यारा है, कार्डिनल न्यूमैन का है। ये कहते हैं कि विश्वविद्यालय बड़े स्थान हैं जहां नवीन खोजें की जाती हैं, मस्तिष्क का मस्तिष्क से टकराव होता है, यह ज्ञान का मंदिर है, संसार का प्रकाश है और उन्नत पीढ़ियों की मातृ संस्था है। इसके विद्यार्थियों को इन पर गर्व है, ऐसा कार्डिनल न्यूमैन कहते हैं। फिर अगला क्वेश्चन है, सॉरी नेक्स्ट स्टेटमेंट है, विश्वविद्यालय वह स्थान है जहां पर सब अपने अपने योगदान द्वारा सत्य की खोज करते हैं और अपनी शैक्षिक उन्नति द्वारा व्यक्तित्व का विकास करते हैं। ऐसा भारतीय शिक्षा आयोग उन्नीस छियासठ के अंतर्गत कहा गया है, यदि उच्च शिक्षा का कोई व्यवहारिक उद्देश्य है तो मैं कह सकता हूं कि वह समाज के उत्तम नागरिकों को प्रशिक्षित करना है, ऐसा न्यूमैन कहते हैं। इन पॉइंट्स को आप ध्यान रखेंगे। उच्च शिक्षा के अंतर्गत स्थानक, यहाँ पे जो है स्नातक होगा, सॉरी स्नातक। उच्च शिक्षा के अंतर्गत स्नातक, परास्नातक एवं व्यावसायिक शिक्षा एवं प्रशिक्षण, ये सब हमारे उच्च शिक्षा के अंतर्गत ही आते हैं। वर्तमान में उच्च शिक्षा को नई शिक्षा नीति 2020 के अंतर्गत 5334 में विभाजित किया गया है। इसमें चार वाला भाग उच्च शिक्षा का है, ये वाला भाग जो है वो उच्च शिक्षा का है। सन 1956 में संसद द्वारा कानून बनाकर यूजीसी का गठन किया गया था, जिसका प्रमुख कार्य उच्च शिक्षा का समन्वय करना था। उच्च शिक्षा का क्या करना था? समन्वय करना था। इसके स्तर को बनाए रखना, विकास की निगरानी और उच्च शिक्षा को सुधारने के लिए केंद्र और राज्य सरकारों को सलाह देना भी था। यूजीसी शिक्षा के न्यूनतम मानकों पर नियमों को फ्रेम करता है। शिक्षा के न्यूनतम मानकों पर नियमों को फ्रेम करने का काम कौन करता है? यूजीसी करता है। इस समय देश में 306 विश्वविद्यालय स्तर की संस्थाएं हैं। इस समय देश में 306 विश्वविद्यालय के स्तर की संस्थाएं हैं, जिनमें चौरासी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय सम्मिलित हैं। कितने? 84 मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय इसमें शामिल हैं। All India survey higher education portal के अनुसार वर्ष 2019-20 में विश्वविद्यालयों और संस्थानों की संख्या 15-16 में 799 से बढ़ करके वर्ष 19-20 में 1043 की वृद्धि हुई है, जबकि कॉलेजों की संख्या 15-16 में उनतालीस हज़ार इकहत्तर थी, जो 19-20 में बयालीस हज़ार तीन सौ तैंतालीस हो गई है। ओके, चलिए नेक्स्ट पॉइंट कहता है, देखिए ध्यान दीजिए, वर्तमान भारत में मुख्यतः पांच प्रकार के विश्वविद्यालय पाए जाते हैं। आपसे क्वेश्चन पूछेगा कितने प्रकार के विश्वविद्यालय पाए जाते हैं? पांच प्रकार के विश्वविद्यालय पाए जाते हैं। एक तो आपका केंद्रीय विश्वविद्यालय, दूसरा राज्य विश्वविद्यालय, समकक्ष या स्तर प्रदान विश्वविद्यालय, निजी या प्राइवेट विश्वविद्यालय, और फिर आते हैं आपके यो ओपन यूनिवर्सिटी यानी कि मुक्त विश्वविद्यालय। ठीक है, तो हमारे वर्तमान भारत में पांच प्रकार के विश्वविद्यालय पाए जाते हैं। इस समय देश में केंद्रीय विश्वविद्यालयों की संख्या लगभग 48 है। इस समय देश में लगभग तीन सौ छियासी राज्य विश्वविद्यालय हैं। इस समय देश में लगभग एक सौ छियासी समकक्ष या स्तर प्रदान विश्वविद्यालय हैं। ओके, तो इनको ध्यान रखिए कि कौन से कितने विश्वविद्यालय हैं। इस समय देश में लगभग तीन सौ सत्तासी निजी विश्वविद्यालय हैं, तीन सौ सत्ताईस।
सन अठारह सौ बयासी में आंध्र प्रदेश में राज्य मुक्त विश्वविद्यालय की स्थापना की गई। बाद में इसका नाम बदलकर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर मुक्त विश्वविद्यालय कर दिया गया। ठीक है, बहुत आसान पॉइंट। केंद्रीय विश्वविद्यालय कितने हैं? अड़तालीस। ओके, तीन सौ छियासी राज्य विश्वविद्यालय हैं, एक सौ छियासी समकक्ष या स्तर प्रदान विश्वविद्यालय हैं, तीन सौ सत्ताईस निजी विश्वविद्यालय हैं। अठारह सौ बयासी में राज्य मुक्त विश्वविद्यालय की स्थापना आंध्र प्रदेश में हुई थी और इसका नाम बदल करके डॉक्टर भीमराव अंबेडकर मुक्त विश्वविद्यालय बाद में कर दिया गया था। नेक्स्ट पॉइंट कहता है सन उन्नीस सौ पचासी में राष्ट्रीय स्तर पर भारत सरकार के द्वारा इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय इग्नू की स्थापना की गई। इग्नू की स्थापना उन्नीस सौ पचासी में की गई थी। सन उन्नीस सौ सैंतालीस में देश के विभाजन से पूर्व भारत में कुल इक्कीस विश्वविद्यालय थे। उन्नीस सौ सैंतालीस में देश के विभाजन के उपरांत भारत में विश्वविद्यालयों की जो संख्या वो उन्नीस रह गई थी। कितनी? उन्नीस रह गई थी। डॉक्टर राधाकृष्णन की अध्यक्षता में विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग, जिसे राधाकृष्णन आयोग भी कहा जाता है, उसकी नियुक्ति चार नवंबर उन्नीस सौ अड़तालीस को की गई। ठीक है, राधाकृष्णन आयोग जो था, अध्यक्षता में जो विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग बना, इसके अध्यक्ष राधाकृष्णन राधाकृष्णन थे, इसीलिए इसको राधाकृष्णन आयोग कह, कहा जाता है, जिसकी जो नियुक्ति है वो चार नवंबर उन्नीस सौ अड़तालीस को हुई थी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है स्वायत्तता का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? स्वायत्तता को हमने कल भी बताया था, स्वायत्तता को इंग्लिश में ऑटोनॉमी कहते हैं। इसका शाब्दिक अर्थ होता है स्वशासन का अधिकार, यानी कि खुद शासन करने का अधिकार, या जब आपको स्वतंत्रता मिल जाती है तो ये होता है स्वायत्तता। ओके, यानी कि आप अपने नियम कानून अपने हिसाब से बना सकते हैं, आप अपना काम अपने स्तर से कर सकते हैं। विश्वविद्यालय स्वायत्तता का अर्थ हुआ विश्वविद्यालयों को उन सभी कार्यों को करने की पूर्ण स्वतंत्रता दी जाए जिनके लिए उनकी स्थापना की जाती है, वो सारी स्वतंत्रता उनको मिलनी चाहिए। चार चैप्टर हमारे कंप्लीट हुए। आइए चैप्टर फोर की बात करते हैं। चैप्टर फोर का पहला पॉइंट आपके सामने है। देखिए, वर्ष दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार देश में साक्षरता दर चौहत्तर पॉइंट चार परसेंट थी। वर्ष दो हज़ार ग्यारह में जो जनगणना हुई उसके अकॉर्डिंग देश में जो साक्षरता दर थी वो हमारी चौहत्तर परसेंट थी। ठीक है, चौहत्तर पॉइंट जीरो चार या फिर चौहत्तर परसेंट थी, जो अब दो हज़ार बीस में बढ़ करके सतहत्तर पॉइंट सात परसेंट हो गई है। सन दो हज़ार बीस के आंकड़ों के अनुसार पुरुषों की साक्षरता दर चौरासी पॉइंट सात परसेंट पाई गई, जबकि महिलाओं में ये दर सत्तर पॉइंट तीन परसेंट पाई गई है। ओके, आगे बढ़ते हैं। शिक्षा का अधिकार अधिनियम दो हज़ार नौ जो है, यह शिक्षा का अधिकार अधिनियम दो हज़ार नौ भारतीय संविधान के छियासीवें संशोधन के तहत सामने आया। किस संशोधन के तहत सामने आया? छियासीवें संशोधन के तहत सामने आया और एक अप्रैल दो हज़ार दस से लागू हुआ।
शिक्षा की वार्षिक स्थिति रिपोर्ट 2021 मुख्यतः 5 से 16 वर्ष आयु वर्ग के छोटे बच्चों पर केंद्रित रिपोर्ट है। सार्वभौमिक नामांकन का अभिप्राय क्या है? सार्वभौमिक नामांकन का अभिप्राय निर्धारित प्रवेश आयु अर्थात 6 से 14 वर्ष तक के सभी बच्चों को प्राथमिक स्कूलों में प्रवेश दिलाने से संबंधित है। नेक्स्ट पॉइंट कहता है, सर्व शिक्षा अभियान अधिनियम की शुरुआत सन 2001 में की गई। एस एस ए लिखा आ सकता है, ठीक है। तो सर्व शिक्षा अभियान अधिनियम की शुरुआत हमारी सन 2001 में की गई। इसका मुख्य उद्देश्य 6 से 14 वर्ष तक की आयु के सभी बच्चों को वर्ष 2010 तक 8वीं कक्षा तक निःशुल्क शिक्षा उपलब्ध कराना था। 15 अगस्त उन्नीस सौ सत्तानवे को कस्तूरबा गांधी शिक्षा योजना नामक एक कार्यक्रम शुरू किया गया। कस्तू-, अगर पूछ ले कस्तूरबा गांधी शिक्षा योजना जो कार्यक्रम था वो हमारा 15 अगस्त उन्नीस सौ सत्तानवे को शुरू किया गया। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय योजना यानी कि के जी बी वी पी को जुलाई 2004 में शुरू किया गया। 1 अप्रैल 2007 से इस कार्यक्रम को सर्व शिक्षा अभियान के साथ मिला दिया गया। सर्व शिक्षा अभियान में इसमें में इसको शामिल कर लिया गया। महिला समाख्या योजना की शुरुआत वर्ष 1989 में की गई थी। महिला समाख्या योजना की शुरुआत 1989 में की गई। केंद्र सरकार ने 31 दिसंबर 2001 को शिक्षा सहयोग योजना की शुरुआत की। शिक्षा सहयोग योजना की शुरुआत कब हुई? 31 दिसंबर 2001 को। किसने की? केंद्र सरकार ने। इसको एजुकेशनल असिस्टेंट स्कीम भी कहते हैं। संविधान के छियासीवें संशोधन अधिनियम 2002 के द्वारा अनुच्छेद 21 का जोड़ करके शिक्षा को मौलिक अधिकार बना दिया गया। 15 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को देश के 2408 ब्लॉकों में मध्याह्न भोजन योजना की शुरुआत की गई। ये जो ब्लॉक होते हैं ना, ठीक है, वहाँ की बात हो रही है। 15 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को देश के जितने भी 2408 ब्लॉक थे तो उन ब्लॉकों में मध्याह्न भोजन योजना जो है वो शुरू की गई। आगे बढ़ते हैं। वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी अट्ठासी में एक केंद्र प्रायोजित योजना के रूप में अध्यापक शिक्षा योजना की शुरुआत की गई। केंद्रीय शिक्षा सलाहकार बोर्ड की स्थापना 1921 में की गई। क्या? केंद्रीय शिक्षा सलाहकार बोर्ड की स्थापना कब की गई? 1921 में की गई। समग्र शिक्षा अभियान वर्ष उन्नीस दो, दो हज़ार अठारह उन्नीस में प्रस्तावित किया गया। समग्र शिक्षा अभियान वर्ष जो है वो दो हज़ार अठारह उन्नीस में प्रस्तावित किया गया। समग्र शिक्षा अभियान 2.0 को केंद्र सरकार द्वारा 4 अगस्त 2021 को मंजूरी प्रदान की गई। समग्र शिक्षा अभियान 2.0 को 4 अगस्त 2021 में मंजूरी मिली केंद्र सरकार के द्वारा।
ठीक है, 15 अगस्त 2007 को देश के तत्कालीन प्रधानमंत्री द्वारा माध्यमिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण की घोषणा की गई। कब? 15 अगस्त 2007 को देश के जो उस समय के प्रधानमंत्री थे उनके द्वारा शिक्षा के सार्वभौमिकरण की घोषणा की गई। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1976 में कहा गया है कि प्रस्तावित शैक्षिक पुनर्गठन में व्यावसायिक शिक्षा के व्यवस्थित, सुनियोजित और कड़ाई से कार्यान्वित कार्यक्रमों को शुरू किया जाना चाहिए। यहाँ पे 1986 होना चाहिए, यहाँ पे 1986 होना चाहिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पॉइंट कहता है बीते साल भारत में साइबर हमले और धोखाधड़ी के कारण करीब 1.60 लाख करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है। भारत इंटरनेट का तीसरा सबसे बड़ा उपयोग करता है। हमें एक ऐसी व्यवस्था का निर्माण करना होगा जहां युवाओं को अंतर्राष्ट्रीय मानकों के अनुरूप शिक्षा मिले, ऐसा प्रणब मुखर्जी ने कहा है। 15 अप्रैल 2014 को उच्चतम न्यायालय के द्वारा ट्रांसजेंडर को तृतीय जेंडर के रूप में पहचान दी गई। कब? ट्रांसजेंडर को तृतीय जेंडर के रूप में पहचान कब दी गई? 15 अप्रैल 2014 को। 5 दिसंबर 2019 को राष्ट्रपति से मंजूरी मिलने के बाद ट्रांसजेंडर के अधिकारों को कानूनी मान्यता भी मिल गई। पांच जो है जो ट्रांसजेंडर्स थे उनके अधिकारों को कानूनी मान्यता कब मिली? 5 दिसंबर 2019 को। ठीक है, राष्ट्रपति से मंजूरी मिलने के बाद उनको कानूनी मान्यता भी मिल गई। केरल में पहला ट्रांसजेंडर स्कूल स्थापित किया गया। तमिलनाडु देश का पहला ऐसा राज्य है जहां ट्रांसजेंडर वेलफेयर पॉलिसी चलाई गई। भारत में विभिन्न स्तरों की शिक्षा का उद्देश्य निश्चित करने का कार्य सर्वप्रथम वुड के घोषणा पत्र सन एट्टी, सन जो अठारह सौ चौवन में बना था उसमें किया गया है। फिर से समझिए, भारत में विभिन्न स्तरों की शिक्षा का उद्देश्य निश्चित करने का काम सबसे पहले वुड के घोषणा पत्र में किया गया। अगला पॉइंट कहता है प्रतिभा पलायन का अर्थ क्या है? प्रतिभा पलायन का अर्थ है कि एक देश की प्रतिभाओं जैसे डॉक्टर, इंजीनियर, वैज्ञानिक, साहित्यकार, खिलाड़ी अथवा अन्य प्रतिभा संपन्न लोगों का रोजगार एवं शिक्षा के बेहतर अवसरों तथा अन्य सुविधाओं के कारण विश्व के दूसरे देशों में चले जाना प्रतिभा पलायन कहलाता है। आपकी जो यूनिट फर्स्ट है वह एंड होती है। अब यहाँ से यूनिट सेकंड को हम लोग डिस्कस करेंगे। देखिए चैप्टर फाइव है आपका, अध्यापक व्यक्ति, अध्यापक व्यक्ति समाज और राष्ट्र का निर्माता है। कौन? व्यक्ति, समाज और राष्ट्र का निर्माण करने वाला कौन है? अध्यापक है। उत्तम शिक्षा के कार्यक्रम का नियोजन शिक्षकों की योग्यता पर निर्भर करता है। शिक्षक की व्यावसायिक योग्यता और कला की दक्षता पर उत्तम कोटि का शिक्षण भी अपेक्षित है। उत्तम कोटि के शिक्षण के द्वारा बालक के व्यक्तित्व का सर्वांगीण विकास किया जा सकता है।
उत्तम कोटि के शिक्षण के द्वारा ही बालक के व्यक्तित्व का सर्वांगीण विकास किया जा सकता है। यदि आपका टीचिंग, आपका शिक्षण उत्तम कोटि का नहीं होगा तो बालक का विकास नहीं हो पाएगा, क्योंकि उत्तम कोटि के शिक्षण से ही बालक का शारीरिक, मानसिक, आध्यात्मिक, चारित्रिक, नैतिक, सामाजिक हर तरीके का विकास हो पाएगा। वर्तमान समय में भारत में शिक्षक शिक्षा को राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद यानी कि एन सी टी ई द्वारा विनियमित किया जाता है। एन सी टी ई को 1993 में वैधानिक दर्जा प्रदान किया गया। कब प्रदान किया गया? एन सी टी ई को उन्नीस सौ तिरानवे में वैधानिक दर्जा प्रदान किया गया। एक एक पॉइंट अमूल्य है, बहुमूल्य है, इसको समझते चलिए। उन्नीस सौ तिरानवे में वैधानिक दर्जा प्राप्त होने के बाद एन सी टी ई समय-समय पर अपने विनियमों में संशोधन भी करती रही है। सबसे पहले उन्नीस सौ तिरानवे में इन्हें प्रस्तुत करने के बाद सन 2005, 2007, 2009 में इनमें परिवर्तन करके अपडेट भी किया गया। ओके, जो भी इनके नियम थे उसमें समय-समय पर परिवर्तन किया गया, अपडेट किया गया और सन 2014 में इसे परिवर्तित किया गया। तत्पश्चात जून 2017 में भी शिक्षक शिक्षण संस्थानों में काम कर रहे शिक्षकों की शैक्षणिक योग्यता को लेकर पुनः एन सी टी ई ने नए मानदंड भी प्रस्तुत किए थे। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग उन्नीस सौ अड़तालीस उनचास भारत सरकार द्वारा 14 नवंबर 1948 को डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन की अध्यक्षता में लाया गया। ठीक है, 14 नवंबर 1948 को जो हमारा विश्वविद्यालय शिक्षा कमीशन था वह डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन की अध्यक्षता में लाया गया। इसे राधाकृष्णन कमीशन के नाम से भी जाना जाता है। स्वतंत्र भारत का ये पहला आयोग था। इसका मुख्य उद्देश्य भारतीय विश्वविद्यालयी शिक्षा के बारे में रिपोर्ट तैयार करना और देश के वर्तमान और भविष्य को देखते हुए शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार के लिए सुझाव देना था। किसका? राधाकृष्णन आयोग का। और ये जो आयोग था ये हमारे स्वतंत्रता मिलने के बाद बनने वाला पहला आयोग था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रीय शिक्षा, जैसे यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है कि स्वतंत्र भारत का यह पहला आयोग था। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 कहती है कि हमारे छात्रों और राष्ट्र के लिए सर्वोत्तम संभावना सुनिश्चित करने के लिए शिक्षकों की प्रेरणा और सशक्तिकरण की आवश्यकता है। ऐसा किस शिक्षा नीति के तहत कहा गया? ऐसा एन ई पी 2020 कहती है। एन ई पी 2020 बालकों की व्यावसायिक शिक्षा व शिक्षकों के प्रशिक्षण कार्यों पर अत्यधिक ध्यान देने पर भी जोर देती है। भारत में अध्यापक शिक्षा दो प्रकार की है।
भारत में अध्यापक शिक्षा दो प्रकार की है। एक तो सेवा पूर्व अध्यापक शिक्षा जिसको प्री सर्विस टीचर एजुकेशन कहते हैं, दूसरी सेवाकालीन अध्यापक शिक्षा जिसको इन सर्विस टीचर एजुकेशन कहते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब देखिए, जैसे इसमें पहला हमारा सेवा पूर्व जो है पूर्व प्राथमिक अध्यापक, नहीं नहीं, जैसे यहाँ पे इतनी बात क्लियर होती है कि भारत में अध्यापक शिक्षा कितने प्रकार की है, दो प्रकार की है, ये उसके दो प्रकार हैं। ठीक है, बात क्लियर हो गई। अब आगे बढ़ते हैं। पॉइंट है हमारा पूर्व प्राथमिक अध्यापक प्रशिक्षण संस्थाएं। इन संस्थाओं में नर्सरी, मॉन्टेसरी, किंडरगार्टन आदि पूर्व प्राथमिक विद्यालयों के अध्यापकों को प्रशिक्षण दिया जाता है। इस प्रशिक्षण को नर्सरी टीचर्स ट्रेनिंग NTT कहा जाता है। इस पाठ्यक्रम की प्रशिक्षण अवधि सामान्यतः एक वर्ष की होती है। प्राथमिक अध्यापक प्रशिक्षण संस्थाएं प्राथमिक स्तर के विद्यालयों में शिक्षण कार्य करने वाले अध्यापकों के लिए प्रशिक्षण प्रदान करने वाली संस्थाएं प्राथमिक अध्यापक प्रशिक्षण संस्थाएं कहलाती हैं, प्राइमरी टीचर्स ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट कहलाती हैं। भारत में पत्राचार पाठ्यक्रम का प्रारंभ सन 1965 में माध्यमिक स्कूलों में सेवारत अप्रशिक्षित अध्यापकों को प्रशिक्षित करने के लिए किया गया। भारत में पत्राचार पाठ्यक्रम का प्रारंभ सन 1965 में माध्यमिक स्कूलों में जो सेवा कर रहे अनट्रेंड टीचर्स थे उनको ट्रेंड करने के लिए किया गया था। ठीक है, बात 1965 की है। सेवाकालीन अध्यापक शिक्षा का अर्थ सेवारत अध्यापकों को अध्यापन से संबंधित जो भी अपडेट है उसकी जानकारी प्रदान करना एवं व्यावसायिक गुणों तथा कौशलों में सुधार एवं विकास करना है। यहाँ तक चैप्टर फाइव हमारा कंप्लीट हुआ। आइए चैप्टर सिक्स को डिस्कस करते हैं। देखिए, क्लास पसंद आ रही हो तो प्लीज़ एक लाइक एक कमेंट आपसे जरूर चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट कहता है, देखिए, दूरस्थ शिक्षा का प्रारंभ पत्राचार पाठ्यक्रमों से हुआ। दूरस्थ या दूरवर्ती या सुदूर शिक्षा का शाब्दिक अर्थ है दूर से दी जाने वाली शिक्षा, दूर से दी जाने वाली शिक्षा। यह शिक्षा के क्षेत्र में एक आंदोलन है जिसका प्रमुख उद्देश्य है कि शिक्षा सब तक पहुंचे। ये जो दूरस्थ शिक्षा है ये शिक्षा के क्षेत्र में एक आंदोलन है जिसका प्रमुख उद्देश्य क्या है, शिक्षा सब तक, सभी तक पहुंचे। कीगन के अनुसार दूरस्थ शिक्षा संपूर्ण अधिगम तक अध्यापक और छात्र का अर्ध स्थायी पार्थक्य माना गया है, ऐसा कीगन कहते हैं। छोटे छोटे स्टेटमेंट खतरनाक होते हैं, याद कर लीजिएगा। दूरस्थ शिक्षा हेतु रेडियो व टेलीविज़न जैसे संचार माध्यमों का प्रयोग किया जाता है। इसमें ज्ञान ऊपर से थोपा नहीं जाता है, बल्कि छात्र अपनी इच्छा अनुसार आंतरिक प्रेरणा से अध्ययन करते हैं।
संयुक्त राज्य अमेरिका में पत्राचार संस्था की स्थापना हेतु 1873 में सबसे पहले प्रयास किया गया। संयुक्त राज्य अमेरिका की बात हो रही है, ठीक है, यूनाइटेड यूएसए की बात हो रही है, यूनाइटेड स्टेट अमेरिका की बात हो रही है, जिसमें पत्राचार संस्था की स्थापना जो है वो सर्वप्रथम स्थापना के लिए 1873 में सबसे पहला प्रयास किया गया। ओके, क्वींसलैंड विश्वविद्यालय 1911 में पत्राचार के माध्यम से उच्च शिक्षा प्रदान कर रहा है। यूके मुक्त विश्वविद्यालय विश्व का प्रथम मुक्त विश्वविद्यालय है जिसकी स्थापना सन 1969 में हुई थी। मुक्त विश्वविद्यालय की कल्पना सन उन्नीस में ग्रेट ब्रिटेन में हेरल्ड विल्सन के द्वारा की गई थी। पाकिस्तान में अल्लामा इकबाल विश्वविद्यालय की स्थापना सन 1974 में हुई, जिसका स्थान एशियाई मुक्त विश्वविद्यालयों में अग्रणी है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट कहता है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। नेक्स्ट कहता है श्रीलंका मुक्त विश्वविद्यालय सन 1980 में सेवारत विद्यार्थियों को उच्च शिक्षा प्रदान करने के लिए स्थापित किया गया था। सन 1990 में बांग्लादेश में बांग्लादेश मुक्त विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी। एशिया का एक प्रमुख मुक्त विश्वविद्यालय थाईलैंड में स्थित है। एशिया का एक प्रमुख जो मुक्त विश्वविद्यालय है वो आपका थाईलैंड में स्थित है। स्वतंत्रता के समय भारत में 19 परंपरागत विश्वविद्यालय तथा 420 संबद्ध महाविद्यालय थे। दिल्ली विश्वविद्यालय ने सन उन्नीस सौ बासठ में पत्राचार्य पाठ्यक्रम आरंभ किए। पंजाबी विश्वविद्यालय पटियाला ने सन 1968 में पत्राचार्य कार्यक्रम निदेशालय की स्थापना की। भारत सरकार ने 1970 में मुक्त विश्वविद्यालय पर एक गोष्ठी का आयोजन किया था। कब? 1970 में। प्रोफेसर जी राम रेड्डी की अध्यक्षता में गठित विशेषज्ञ कमेटी ने सन 1982 में आंध्र प्रदेश में राज्य मुक्त विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। किसने? प्रोफेसर जी राम रेड्डी की अध्यक्षता में गठित की गई जो विशेषज्ञ कमेटी थी उसने अठारह सौ उन्नीस सौ बयासी में आंध्र प्रदेश में राज्य मुक्त विश्वविद्यालय की स्थापना की। बाद में आंध्र प्रदेश मुक्त विश्वविद्यालय का नाम बदल करके डॉक्टर बी आर अंबेडकर मुक्त विश्वविद्यालय कर दिया गया था। सन 1985 में भारत सरकार ने राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय की स्थापना हेतु राष्ट्रीय नीति की घोषणा की। किसकी घोषणा की? राष्ट्रीय नीति की घोषणा की थी। 1985 में संसद के राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय की स्थापना के लिए अधिनियम पारित किया गया। 1985 में संसद में राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय की स्थापना के लिए क्या हुआ? एक अधिनियम पारित किया गया। 20 सितंबर 1985 को इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय इग्नू की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ बीस सितंबर 1985 को।
आइए नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। देखिए, राष्ट्रीय मुक्त राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान एन आई ओ एस, जिसे पहले राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय यानी कि एन ओ एस के रूप में जाना जाता था, की स्थापना नवंबर एटीन, सॉरी, 1989 में भारत सरकार के मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 के अनुसरण में एक स्वायत्त संगठन के रूप में की गई थी। ओके, बात क्लियर हुई। एक बार और रिपीट करें इसको। राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान, जिसको एन आई ओ एस भी कहते हैं, जिसे पहले राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय एन ओ एस के रूप में जाना जाता था, उसकी स्थापना नवंबर उन्नीस सौ नवासी में भारत सरकार के मानव संसाधन विकास मंत्रालय के द्वारा राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी के अनुसरण में एक स्वायत्त संगठन के रूप में की गई थी। ठीक है, बात क्लियर हुई। अब हम बात करते हैं चैप्टर सेवन की। चैप्टर सेवन देखिएगा, समझिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत महत्वपूर्ण क्लास चल रही है। तकनीकी शिक्षा व्यावसायिक शिक्षा का एक अंग है। तकनीकी शिक्षा व्यावसायिक शिक्षा का एक अंग है। व्यावसायिक शिक्षा का तात्पर्य उस शिक्षा से है जो व्यक्ति को किसी कार्य या व्यवसाय से संबंधित तकनीकी प्रशिक्षण प्रदान करती है, ताकि वह उस व्यवसाय के द्वारा अपना जीविकोपार्जन कर सके। सन अठारह सौ बयासी में हंटर आयोग ने सर्वप्रथम तकनीकी और व्यावसायिक शिक्षा पर बल दिया। सबसे पहले सन अठारह सौ बयासी में हंटर आयोग ने सर्वप्रथम तकनीकी और व्यावसायिक शिक्षा पर बल दिया था। सन अठारह सौ सत्तासी में बम्बई में विक्टोरिया जुबली टेक्निकल इंस्टीट्यूट की स्थापना की गई। बम्बई में विक्टोरिया जुबली टेक्निकल इंस्टीट्यूट की स्थापना सन अठारह सौ सत्तासी में कहाँ की गई थी? बम्बई में। सन उन्नीस सौ सत्रह में बनारस विश्वविद्यालय में विश्वविद्यालय स्तर पर सर्वप्रथम मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल और मेटलर्जी की शिक्षा की व्यवस्था की गई। सन उन्नीस सौ सैंतीस में वुड एबट समिति की नियुक्ति हुई। सन उन्नीस सौ सैंतीस में वुड एबट समिति की नियुक्ति हुई, जिसने तकनीकी और व्यावसायिक शिक्षा के विषय में महत्वपूर्ण सुझाव दिए। तीस नवंबर उन्नीस सौ पैंतालीस को अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा समिति, जिसको ए आई सी टी ई के नाम से आप जानते हैं, All India Committee of Technical Education की स्थापना की गई। हो सकता है आपसे पूछ ले कि ए आई सी टी ई का पूरा नाम बताइए, तो आप बताएंगे All India Committee of Technical Education. हो सकता है आपसे पूछ ले ए आई सी टी ई का हिंदी में नाम क्या है, अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा समिति। ओके, इसकी स्थापना तीस नवंबर उन्नीस सौ पैंतालीस को की गई थी।
नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं। मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस में वैज्ञानिक मानव समिति की नियुक्ति की गई। साइंटिफिक मैन पावर कमेटी की जो नियुक्ति है वो उन्नीस सौ सैंतालीस में की गई। तकनीकी शिक्षा के अंतर्गत उस समस्त प्रकार की शिक्षा को सम्मिलित किया जा सकता है जिसके द्वारा किसी व्यक्ति को जीविकोपार्जन के लिए तकनीकी प्रशिक्षण मिलता है। यानी कि तकनीकी शिक्षा के अंतर्गत उस समस्त प्रकार की शिक्षा को इंक्लूड किया जा सकता है जिसके माध्यम से, जिसके द्वारा किसी व्यक्ति को जीविका उपार्जन के लिए तकनीकी प्रशिक्षण मिलता है। नेक्स्ट पॉइंट कहता है, सन उन्नीस सौ अड़तालीस उनचास में विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग ने भी विज्ञान एवं तकनीकी शिक्षा के विकास के लिए महत्वपूर्ण सुझाव दिए थे तथा इस दिशा में सर्वप्रथम उन्नीस सौ इक्यावन के यूनेस्को द्वारा भारत को विदेशी अनुदान भी प्राप्त हुआ था, जिसका लाभ समस्त सूची प्रौद्योगिकी संस्थानों ने उठाया था। सन उन्नीस सौ बावन तिरपन में माध्यमिक शिक्षा आयोग द्वारा तकनीकी शिक्षा के विकास के लिए बहुउद्देशीय विद्यालय स्थापित करने का सुझाव भी दिया गया था। सन उन्नीस सौ इकतालीस में दिल्ली में पॉलिटेक्निक स्कूल खोला गया। दिल्ली में पॉलिटेक्निक स्कूल कब खोला गया? उन्नीस सौ इकतालीस में। तथा उन्नीस सौ पाँच में एक कमेटी का निर्माण किया गया जिसका काम तकनीकी शिक्षा का विकास करना था। जिसका काम क्या था? तकनीकी शिक्षा का विकास करना। ओके, व्यावसायिक शिक्षा की जिम्मेदारी जिन संगठनों को सौंपी गई है उनमें से कुछ के नाम इस प्रकार हैं। ये नाम हमने क्यों लिखे हैं? नाम इसलिए लिखे हैं क्योंकि हो सकता है आपसे पेपर में ये पूछ ले, एनसीईआरटी का पूरा नाम क्या है, एससीईआरटी का पूरा नाम क्या है, एआईसीटी का पूरा नाम क्या है, है ना, इस तरीके से। तो इसीलिए ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। देखिए, राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद, ये आपका होता है एनसीईआरटी। राज्य शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद एससीईआरटी, अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद एआईसीटीई। ये तीन सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाले हैं, ये तीन सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं। ठीक है, आपका एआईसीटी, एनसीईआरटी और एससीईआरटी। शिक्षिता प्रशिक्षण का क्षेत्रीय निदेशालय, इसको आरडीएटी कहते हैं। केंद्रीय कर्मचारी प्रशिक्षण और अनुसंधान संस्थान सीएसटीएआरआई होता है। फोरमैन प्रशिक्षण संस्थान जिसको एफटीआई कहते हैं। उच्च प्रशिक्षण संस्थान एआईटीआई, एटीआई, औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान आईटीआई, राष्ट्रीय व्यावसायिक व्यापार प्रशिक्षण परिषद एनसीटीवीटी, केंद्रीय शिक्षुता परिषद सीएएल एंड उसके बाद आगे बढ़ेंगे तो रोजगार और प्रशिक्षण निदेशालय डी एंड टी रोज, राज्य व्यावसायिक व्यापार प्रशिक्षण परिषद एससीटीवीटी। ये इनके नाम हैं, आप इनको याद रखेंगे।
अगला पॉइंट कहता है, प्रथम पंचवर्षीय योजना में तकनीकी शिक्षा पर 23 करोड़ रुपए व्यय करने की व्यवस्था की गई। द्वितीय पंचवर्षीय योजना में तकनीकी शिक्षा पर उनचास करोड़ रुपए खर्च करने की व्यवस्था की गई। तृतीय पंचवर्षीय योजना जो कि 1961 से छियासठ में तकनीकी शिक्षा पर 142 करोड़ रुपए खर्च करने की व्यवस्था की गई, जो कुल शिक्षा व्यय करने का 25% था। चतुर्थ पंचवर्षीय योजना जब आपकी उन्नीस सौ सिक्सटी नाइन से 74 के बीच में तकनीकी एवं व्यावसायिक शिक्षा पर दो सौ तिरपन करोड़ रुपए खर्च करने की व्यवस्था की गई। आगे बढ़ते हैं। पंच, पांचवी जो पंचवर्षीय योजना थी 1974 से 79 के बीच में तकनीकी एवं व्यावसायिक शिक्षा पर एक सौ चौंसठ करोड़ रुपए की धनराशि निर्धारित की गई। छठी पंचवर्षीय योजना 1980-85 में तकनीकी एवं व्यावसायिक शिक्षा पर 278 करोड़ रुपए खर्च करने की व्यवस्था की गई। सातवीं पंचवर्षीय योजना जो 85 से 90 के बीच में थी, तकनीकी एवं व्यावसायिक शिक्षा के प्रसार एवं उन्नयन पर छह सौ इक्यासी पॉइंट सेवेंटी नाइन करोड़ रुपए खर्च करने का प्रावधान किया गया। आठवीं पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ बानवे सत्तानवे में तकनीकी एवं व्यावसायिक शिक्षा के विकास के लिए 824 करोड़ रुपए खर्च करने की व्यवस्था की गई। नौवीं पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ सत्तानवे दो हज़ार दो में तकनीकी एवं व्यावसायिक शिक्षा के विकास एवं उन्नयन के लिए दो हज़ार तीन सौ तिहत्तर करोड़ रुपए की निर्धारित किए गए। दो सौ तिहत्तर पॉइंट, सॉरी, दो हज़ार तीन सौ तिहत्तर पॉइंट पाँच करोड़ रुपए व्यय करने का प्रावधान किया गया। दसवीं पंचवर्षीय योजना जिसका कार्यकाल 2002 से 2007 तक था, उसमें तकनीकी शिक्षा के लिए दो हजार पच्चीस हजार चार सौ चौवन करोड़ रुपयों का प्रावधान किया गया। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में जिसका कार्यकाल 7 से 12 था, उसमें छब्बीस हजार तीन सौ करोड़ रुपए तकनीकी एवं व्यावसायिक शिक्षा के लिए निर्धारित किए गए। बारहवीं पंचवर्षीय योजना जिसका कार्यकाल 12 से 17 था, उसमें तकनीकी एवं व्यावसायिक शिक्षा के विकास एवं उन्नयन के लिए दो मुख्य लक्ष्य निर्धारित किए गए। लक्ष्य क्या निर्धारित किए गए? पहला, प्लस टू और उच्च स्तर पर तकनीकी शिक्षा का आवश्यकता के अनुसार विकास हो। दूसरा, विकास के साथ साथ उसमें गुणात्मक सुधार भी होना चाहिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यहाँ से आता है आपका चैप्टर नंबर एट। चैप्टर एट कहता है शैक्षिक अनुसंधान की उन्नति, प्रकाशन एवं समन्वय तथा प्रशिक्षण एवं प्रसार सेवाओं की उन्नति करने के लिए शिक्षा मंत्रालय ने सन 1961 में एक संगठन की नई दिल्ली में स्थापना की। यह संगठन National Council of Educational Research and Training, जिसका नाम N C है के नाम से प्रसिद्ध है। इस परिषद का प्रमुख उद्देश्य शैक्षिक क्षेत्र में शोध कार्य को प्रोत्साहन देना व उच्च स्तरीय प्रशिक्षण प्रदान करना है। वर्तमान में यह संस्था शिक्षा मंत्रालय की तकनीकी संस्था के रूप में काम कर रही है। ठीक है, पॉइंट क्लियर हुआ। आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण की का संगठन निम्नलिखित तीन स्तरों पर होता है। पहला स्तर सामान्य निकाय, दूसरा कार्यकारिणी समिति, तीसरा प्रशासनिक संगठन है। केंद्रीय शैक्षिक तकनीकी संस्थान Central Institute of Education Technology C I E T, इस संस्थान की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में शैक्षिक तकनीक केंद्र और शिक्षण साधन विभाग को मिलाकर के की गई थी। नेक्स्ट पॉइंट है पंडित सुंदरलाल शर्मा केंद्रीय व्यावसायिक संस्थान, Pandit Sundarlal Sharma Central Institute of Vocational Education, जिसको P S S C I V E, इस संस्थान की स्थापना भोपाल में सन उन्नीस सौ चौरानवे में की गई थी। भारत सरकार की शैक्षिक नीति का सुझाव को ध्यान में रखते हुए, दृष्टिगत रखते हुए उत्तर, उत्तर प्रदेश शासन द्वारा वर्ष उन्नीस सौ इक्यासी में राज्य शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद की स्थापना प्रारंभिक शिक्षा विभाग के रूप में की गई है। परिषद की स्थापना का मूल उद्देश्य शैक्षिक शोध, प्रावधान, प्रकाशन एवं विस्तार कार्य हैं। ये परिषद की स्थापना करने के पीछे मूल उद्देश्य हैं। नेक्स्ट पॉइंट कहता है राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी में निर्धारित शिक्षा नीति के अधीन अक्टूबर उन्नीस सौ छियासी में जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थानों की स्थापना का कार्य प्रारंभ हुआ था। कब? <coughs> सॉरी राष्ट्र <coughs> सॉरी पॉइंट कहता है राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी में निर्धारित शिक्षा नीति के अधीन अक्टूबर उन्नीस सौ छियासी में जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थानों की स्थापना का कार्य प्रारंभ हुआ। राष्ट्रीय शैक्षिक आयोजना एवं प्रशासन विश्वविद्यालय न्यूपा शैक्षिक आयोजना एवं प्रशासन, प्रशासन यानी कि शैक्षिक आयोजन एवं प्रशासन के क्षेत्र में राष्ट्रीय शीर्षस्थ संस्था के रूप में भारत सरकार द्वारा गठित एक स्वायत्तशासी निकाय है। न्यूपा की बात यहाँ पे हो रही है, एन यू ई पी ए। यह संस्थान उन्नीस सौ बासठ में यूनेस्को के साथ दस वर्षीय संविदा के आधार पर स्थापित किया गया था। उस समय इसका नाम था Asian Institute of Educational Planning and Administration.
Asian Institute of Educational Planning and Administration. मई 1979 में भारत सरकार ने इस संस्थान को वर्तमान नाम राष्ट्रीय शैक्षिक योजना एवं प्रशासन विश्वविद्यालय यानी कि न्यूपा दिया। ये नाम भारत सरकार ने इसको दिया था। और जो न्यूपा है यह संस्थान नई दिल्ली में स्थित है। न्यूपा में आपके 10 विभाग हैं। कितने भाग हैं? 10। भारत सरकार द्वारा मई 1973 में राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद यानी कि NCTE की स्थापना इस धारणा से की गई थी कि यह अध्यापक शिक्षा संबंधी सभी पक्षों पर परामर्श देती रहेगी। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने विश्वविद्यालय अनुदान आयोग अधिनियम 1956 की धारा 12 गा के अंतर्गत 16 सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को राष्ट्रीय मूल्यांकन और प्रत्यायन परिषद नैक की स्थापना की है, जिसका मुख्यालय बेंगलुरु में स्थित है। कहाँ स्थित है? बेंगलुरु में। 8 चैप्टर कंप्लीट हो गए, चैप्टर 9 की हम बात करेंगे। ठीक है, देखिए चैप्टर 9, शिक्षा के सार्वभौमिकरण, सार्वजनिकरण, लोकव्यापीकरण का शाब्दिक अर्थ है शिक्षा का किसी निश्चित स्तर तक सभी के लिए अनिवार्य एवं निःशुल्क रूप से उपलब्ध होना। ये क्या है? शिक्षा का सार्वभौमिकरण का मतलब क्या है? शिक्षा का किसी निश्चित स्तर तक सभी के लिए, मतलब कोई एक स्तर निश्चित कर दिया गया कि भाई कक्षा 8 तक, 9 तक, 10 तक या फिर 14 वर्ष तक, 16 वर्ष तक, 20 वर्ष तक एक स्तर निर्धारित कर दिया गया, <coughs> सॉरी, वहाँ तक सभी के लिए अनिवार्य एवं निःशुल्क रूप से उपलब्ध होगी शिक्षा। संविधान की धारा 45 के अनुसार 10 वर्ष के अंदर 6 से 14 वर्ष तक आयु के सभी छात्रों को निःशुल्क शिक्षा देने का संकल्प लिया गया था, जो प्राथमिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण के लिए अति आवश्यक है। विमल शाह ने अपने अध्ययन हू गोज टू कॉलेज में बताया है कि जाति असमानता भारत में शैक्षिक असमानता व शिक्षा में सार्वभौमिकरण में सबसे बड़ी बाधा है। करुणा चांदनी ने अपने अध्ययन में पाया कि पितृसत्तात्मक परिवार व समाज एवं स्त्रियों की निम्न परिस्थिति के कारण स्त्रियों को शिक्षा के पर्याप्त अवसर नहीं मिल पाए हैं, जिससे उनमें पुरुषों की तुलना में शिक्षा का प्रसार कम हुआ है। शिक्षा के सार्वभौमिकरण की एक मुख्य बाधा धर्म के आधार पर शैक्षिक असमानता का पाया जाना भी है। अभी भी भारत में हिंदू पारंपरिक शिक्षा पर बल देते हैं तथा मुस्लिम मजहबी शिक्षा पर बल देते हैं। ठीक है, बात क्लियर है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा कहता है, पॉइंट है कि छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2002, यानी कि छियासीवां संविधान संशोधन जो हुआ था हमारे संविधान में वह 2002 में हुआ। उसके द्वारा अनुच्छेद 21 का जोड़ करके 6 से 14 वर्ष के सभी बालकों के लिए मौलिक अधिकार के रूप में अनिवार्य व निःशुल्क शिक्षा का प्रावधान किया गया। इसी संविधान संशोधन के द्वारा अनुच्छेद 45 में राज्य को 6 से 14 वर्ष के आयु वर्ग के सभी बच्चों के लिए 6 से 14 वर्ष के आयु वर्ग के सभी बच्चों के लिए निःशुल्क शिक्षा की व्यवस्था करने का निर्देश भी दिया गया। <coughs> सॉरी, राष्ट्रीय शिक्षा संस्थान नीति उन्नीस सौ बानवे, राष्ट्रीय शिक्षा संशोधन नीति उन्नीस सौ बानवे से शैक्षिक रूप से पिछड़े अल्पसंख्यकों के शैक्षिक विकास के लिए गहन क्षेत्रीय और मदरसा आधुनिकीकरण कार्यक्रम चलाया जा रहा है। साथ ही अल्पसंख्यकों के शैक्षिक विकास हेतु मौलाना आज़ाद फाउंडेशन और राष्ट्रीय अल्पसंख्यक वित्त विकास निगम के माध्यम से धन आवंटन किया जाता है। पॉइंट है, पंडित जवाहरलाल नेहरू का एक स्टेटमेंट है कि एक लड़के की शिक्षा एक व्यक्ति की शिक्षा है, परंतु एक लड़की की शिक्षा पूरे परिवार की शिक्षा है। उन्नीस सौ उन्यासी अस्सी में अनौपचारिक शिक्षा कार्यक्रम शुरू किया गया। जो अनौपचारिक शिक्षा कार्यक्रम है यह आपका 79-80 में किया गया, 1979-80 में किया गया। शिक्षा में हाशियाकरण से क्या तात्पर्य है? शिक्षा में हाशियाकरण से तात्पर्य समाज के उन वंचित वर्गों को शिक्षा की मुख्य धारा में लाना है जिन्हें शिक्षा के समान अवसर प्राप्त नहीं हो रहे हैं। हमारे समाज में दलित, उपेक्षित अर्थात अनुसूचित जाति व जनजाति के वर्ग हाशिए पर खड़े हैं। संविधान के अनुच्छेद 338 तथा 338 ए के अंतर्गत दो वैधानिक निकाय अनुसूचित जाति के लिए राष्ट्रीय आयोग तथा अनुसूचित जनजाति के लिए भी राष्ट्रीय आयोग के गठन का प्रावधान है। आइए बात करते हैं चैप्टर 10 की। देखिए, व्यावसायीकरण का क्या अर्थ है? व्यावसायीकरण का सामान्य अर्थ है किसी व्यवसाय में प्रशिक्षण, यह व्यवसाय को सीखना है। व्यावसायीकरण का मतलब है किसी व्यवसाय में प्रशिक्षण लेना, ट्रेनिंग लेना। ये व्यवसाय को क्या है, अधिगम करना है, लर्निंग करना है, ताकि जीवन यापन के लिए व्यक्ति को योग्य बनाया जा सके। शिक्षा के व्यवसायीकरण से अर्थ है वह विशेष प्रकार की शिक्षा जो व्यक्ति को किसी व्यवसाय के योग्य बना सके। गांधी जी का कथन है, शिक्षा बेरोजगारी के विरुद्ध एक प्रकार का बीमा होना चाहिए। शिक्षा बेरोजगारी के विरुद्ध एक प्रकार का बीमा होना चाहिए, यह स्टेटमेंट गांधी जी का है।
ऋग्वेद में मात्रा गलत लगी है, ऋग्वेद में इस बात के प्रमाण मिलते हैं कि प्राचीन भारत प्राविधिक तथा व्यावसायिक क्षेत्र में अग्रणी था। मुगल सम्राटों के संरक्षण के कारण भारत ने प्राविधिक व व्यावसायिक क्षेत्र में काफ़ी उन्नति की है। अंग्रेजों के आगमन पर परंपरागत व्यावसायिक शिक्षा समाप्त हो गई। अंग्रेजों के आगमन पर परंपरागत व्यावसायिक शिक्षा जो थी वो समाप्त हो गई। सन 1800 से अठारह सौ सत्तासी तक <coughs> सॉरी सन 1800 से अठारह सौ सत्तासी तक वुड के आदेश पत्र में भारत के लोगों के लिए लाभदायक व्यावसायिक शिक्षा की बात कही गई थी, परंतु इस अवधि में व्यावसायिक शिक्षा में कोई खास उन्नति नहीं हुई। अठारह सौ सत्तावन से 1902 तक अठारह सौ चौवन के वुड के घोषणा पत्र में व्यावसायिक शिक्षा पर बहुत बल दिया गया था तथा हंटर आयोग ने भी माध्यमिक शिक्षा में व्यावसायिक जो विषय थे उनकी सिफारिश की, व्यावसायिक विषयों की सिफारिश की थी हंटर आयोग ने भी माध्यमिक शिक्षा में। ओके, नेक्स्ट पॉइंट कहता है उन्नीस सौ दो से उन्नीस सौ सैंतालीस तक। सन 1904 में association for the advancement of scientific and industrial education की स्थापना की गई। वह 1905 से 1917 तक के बीच वस्त्र उद्योग, बर्तन बनाना, चर्म शोधन, दियासलाई, कांच का सामान, चीनी, पेंसिल, कागज आदि का व्यवसाय सीखने हेतु छात्रवृत्तियां भी दी गई थी। सन 1941 में दिल्ली में पॉलिटेक्निक स्कूल खोला गया था। दिल्ली में पॉलिटेक्निक स्कूल 1941 में खोला गया था तथा 1905 में एक कमेटी का निर्माण किया गया जिसका नाम तकनीकी शिक्षा का विकास करना था। विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग के अनुसार कृषि शिक्षा को एक राष्ट्रीय विषय के रूप में मान्यता दी जानी चाहिए। विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग ने वाणिज्य शिक्षा को भी महत्वपूर्ण मानते हुए वाणिज्य शिक्षण हेतु कुछ विभिन्न फर्मों के साथ व्यावहारिक शिक्षण प्रदान करने की आवश्यकता पर बल दिया। विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग ने चिकित्सा शिक्षा में सु, <coughs> सॉरी सुधार हेतु एक वर्ष में मेडिकल कॉलेजों में अधिकतम 100 छात्रों को प्रवेश देने की बात कही गई विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग ने। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। पॉइंट कहता है कि कोठारी आयोग ने प्राथमिक स्तर पर कृषि संबंधी सामान्य जानकारी को पाठ्यचर्या का अनिवार्य अंग बनाए जाने की अनुशंसा करते हुए माध्यमिक स्तर पर कृषि विद्यालयों की स्थापना व कृषि को कार्यानुभवों का महत्वपूर्ण बनाने का सुझाव दिया था। किसने? कोठारी आयोग ने।
कोठारी आयोग ने माध्यमिक शिक्षा उत्तीर्ण सामान्य छात्रों के लिए प्रत्येक प्रांत में पर्याप्त पॉलिटेक्निक कॉलेज खोले जाने व उनमें आवश्यकता अनुसार कृषि शिक्षा की व्यवस्था कर इन्हें कृषि विश्वविद्यालयों से संबद्ध किए जाने का भी सुझाव दिया था। एनईपी 2020 के अनुसार अगर बात करें तो वर्ष 2025 तक स्कूल और उच्चतर शिक्षा प्रणाली के माध्यम से कम से कम 50% विद्यार्थियों को व्यावसायिक शिक्षा का अनुभव प्रदान किए जाने का सुझाव दिया गया है। राष्ट्रीय व्यावसायिक प्रशिक्षण परिषद एक त्रिपक्षीय निकाय है। कैसा निकाय है? राष्ट्रीय व्यावसायिक प्रशिक्षण परिषद एक त्रिपक्षीय निकाय है। इसका गठन 1956 में श्रम मंत्रालय द्वारा व्यावसायिक प्रशिक्षण से संबंधित मामलों पर सलाह देने हेतु किया गया था। ठीक है। राष्ट्रीय कौशल विकास एजेंसी, जिसको एनएसडीए को जून 2013 में अधिसूचित किया गया था। राष्ट्रीय कौशल अर्हता ढांचा एनएसक्यूएफ को 27 दिसंबर 2013 को अधिसूचित किया गया था। ध्यान रखिएगा, एनएसडीए को जून 2013 में अधिसूचित किया गया, एनएसक्यूएफ को 27 दिसंबर 2013 को अधिसूचित किया गया। आइए नेक्स्ट चैप्टर की बात करते हैं, चैप्टर 11 की। देखिए यहाँ पे बात करेंगे हम प्राइवेटाइजेशन की, निजीकरण की। निजीकरण का इतिहास बहुत पुराना नहीं है। सन 1960 में पीटर एफ ड्रकर द्वारा सर्वप्रथम अपनी पुस्तक the age of discontinuity, the age of discontinuity में <coughs> सॉरी निजीकरण शब्द का प्रयोग किए जाने का संदर्भ मिलता है। 1979 में ग्रेट ब्रिटेन में श्रीमती थैचर के समय में अनेक सरकारी उपक्रमों का निजीकरण किया गया। भारत में सन 1991 में इसे अपनाया गया। ओके, आगे बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट्स की। सॉरी, थोड़ा स्वास्थ्य ठीक नहीं है, इस वजह से प्रॉब्लम हो रही है। देखिए, निजीकरण का तात्पर्य एक ऐसी प्रक्रिया से है जिसमें पूर्व में सरकार द्वारा संचालित या प्रतिबंधित संस्थाओं को किसी निजी उद्यमी अथवा संस्था को संचालन या प्रबंधन हेतु हस्तांतरित कर दिया जाता है। एन के खोड़के के अनुसार कहा गया है, कहा क्या कहा गया है, सामान्यतः यह शब्द यानी कि निजीकरण उस प्रक्रिया से संबंधित है जो किसी देश की आर्थिक गतिविधियों में राज्य अथवा सार्वजनिक क्षेत्र के निवेश को कम करती है। 15 अगस्त 2007 को देश के तत्कालीन प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह ने लाल किले की प्राचीर से भाषण देते हुए माध्यमिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण की घोषणा की थी। तो माध्यमिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण की घोषणा डॉक्टर मनमोहन सिंह ने 15 अगस्त 2007 को की थी। ओके, पॉइंट क्लियर हुआ। भारतीय संविधान के अनुसार शिक्षा राज्यों का उत्तरदायित्व है। भारतीय संविधान के अनुसार शिक्षा राज्यों का उत्तरदायित्व है, जिसका मुख्य उद्देश्य प्रत्येक व्यक्ति में ऐसी योग्यताओं एवं कौशलों का विकास किया जा सके कि वे एक उत्तरदायी और सहयोगी नागरिक बन सकें। विश्व के विभिन्न देशों जैसे आपका अमेरिका है, इंग्लैंड है, जापान है, इंडोनेशिया, चीन, फिलीपींस इत्यादि ने शिक्षा के क्षेत्र में निजीकरण की नीति को अपनाया है। अमेरिका का उदाहरण इनमें अग्रणी है। उदारवादी नीति के कारण आज अमेरिका शिक्षा के क्षेत्र में सबसे आगे है। भारतीय संविधान में शिक्षा की जिम्मेदारी राज्यों को सौंपी गई है। किसको सौंपी गई है? राज्यों को। शिक्षा के व्यापारीकरण का अर्थ है शिक्षा को व्यवसाय बनाना, उसकी व्यवस्था करना और उसमें धनोपार्जन करना। राज्य मुख्यतः, राज्य कितने प्रकार के होते हैं? राज्य मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, सर्वाधिकारवादी राज्य और दूसरा है प्रजातंत्रीय राज्य। सर्वाधिकारवादी राज्य में शिक्षा पर राज्य का पूर्ण नियंत्रण होता है और विद्यालय व्यक्तिगत स्वतंत्रता की ओर ध्यान न दे करके केवल राज्य के उद्देश्यों की पूर्ति में संलग्न रहते हैं। ओके, प्रजातंत्रीय राज्य में शिक्षा की व्यवस्था इस प्रकार से की जाती है जिससे व्यक्ति की वैयक्तिकता बनी रहे और उसे विकास के अधिकाधिक अवसर मिले। सन 1921 में भारतीय शिक्षा मंत्री की नियुक्ति और महात्मा गांधी के सरकारी संस्थाओं के विरोध के कारण निजी उद्यम को प्रोत्साहन भी मिला है। नेक्स्ट वन चैप्टर है हमारा ट्वेल्व नंबर चैप्टर। आइए इस चैप्टर को डिस्कस करते हैं। एक से बढ़कर एक पॉइंट, बहुत ही मूल्यवान क्लास आपके लिए। जिस बच्चे ने अभी तक कुछ भी ना पढ़ा हो वो सिर्फ ये क्लास पढ़ करके अपना एग्जाम अच्छे तरीके से दे सकता है। परीक्षा द्वारा बालक के ज्ञान अर्जन की मात्रा अथवा उपलब्धियों को जाना जाता है। परीक्षा के द्वारा क्या होता है, बालक की, बालक ने कितना ज्ञान अर्जित किया है, है ना, उसकी अचीवमेंट को भी जाना जाता है। परीक्षा शिक्षा के क्षेत्र में ऐसा साधन है जिससे बालकों की शैक्षिक प्रगति को नापा जाता है और उनके कार्यों की जांच की जाती है। गैरेट के अनुसार परीक्षा प्रश्नों का एक समूह है। जो परीक्षा है वो प्रश्नों का एक समूह है जो किसी कौशल तथा योग्यता की जांच करने के लिए बड़ी सतर्कता से तैयार किया जाता है। क्रोनबैक के अनुसार दो या दो से अधिक व्यक्तियों के व्यवहार के तुलनात्मक अध्ययन के लिए जो सुव्यवस्थित पद्धति काम में लाई जाती है उस पद्धति को परीक्षा कहते हैं। ऐसा क्रोनबैक का स्टेटमेंट है। कोठारी आयोग की संस्तुतियों के अनुसरण से हमारे देश में टेन प्लस टू वाली शिक्षा प्रणाली लागू हुई। सामान्यतः तीन प्रकार की परीक्षाएं प्रचलित हैं। तीन प्रकार की परीक्षाएं, आपकी प्रैक्टिकल परीक्षाएं, आपकी ओरल परीक्षाएं और आपकी रिटन परीक्षाएं। प्रयोगात्मक परीक्षाओं में छात्र किसी निर्धारित कार्य को प्रयोगों के द्वारा पूरा करते हैं। किसी निर्धारित कार्य को प्रयोगों के द्वारा पूरा करते हैं।
पॉइंट है, प्रयोगात्मक परीक्षाओं को कौशल प्रदर्शन परीक्षाएं भी कहा जाता है। किस प्रकार की परीक्षाओं को कौशल प्रदर्शन परीक्षाएं भी कहा जाता है? प्रयोगात्मक परीक्षाओं को। मौखिक परीक्षाओं में मौखिक प्रश्नों के द्वारा बालकों के ज्ञान, अभिव्यक्ति और क्रियाशीलता की जांच की जाती है। इसका सूत्रपात प्रसिद्ध यूनानी विचारक सुकरात ने किया था। लिखित परीक्षाएं चार प्रकार की होती हैं। एक तो निबंधात्मक परीक्षाएं भी लिखित होती हैं, लघु उत्तरीय परीक्षाएं, अति लघु उत्तरीय परीक्षाएं, वस्तुनिष्ठ परीक्षाएं। ये सभी परीक्षाएं जो लिखित परीक्षाएं वो चार प्रकार की होती हैं। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में मूल्यांकन को सतत मूल्यांकन के रूप में लिया गया है। यह शिक्षा नीति कहती है कि बच्चे का मूल्यांकन 360 डिग्री पर किया जाए। 360 डिग्री का अर्थ यह है कि केवल उसके संज्ञानात्मक पक्ष का ही मूल्यांकन न किया जाए, बल्कि सभी पक्षों, चाहे उसका तार्किक पक्ष हो, ज्ञानात्मक पक्ष हो या फिर उसके संवेगात्मक पक्ष का मूल्यांकन हो, सभी का मूल्यांकन किया जाए, ऐसा शिक्षा नीति 2020 कहती है। ठीक है, इसी को कहा गया है बच्चे का 360 मूल्यांकन करना चाहिए। अंकन प्रणाली की कमियों के कारण माध्यमिक शिक्षा आयोग उन्नीस सौ बावन तिरपन और शिक्षा आयोग उन्नीस सौ चौंसठ छियासठ ने अंकों के स्थान पर ग्रेड प्रणाली का सुझाव दिया। 1975 में एनसीईआरटी के द्वारा जारी framework of curriculum of ten year school में भी ग्रेड प्रणाली की सिफारिश की गई थी। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 की plan of action national policy on education में भी विश्वविद्यालय स्तर पर ग्रेड प्रणाली अपनाने की बात कही गई। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 स्नातक स्तर पर सत्र 2021-22 से प्रदेश के सभी विश्वविद्यालयों, महाविद्यालयों में लागू की गई है। ओके, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 भारतीय संविधान के छियासीवें संशोधन के तहत सामने आया और 1 अप्रैल 2010 से लागू हुआ। बात क्लियर हुई। आगे बढ़ते हैं, चैप्टर 13 की बात कर लेते हैं। देखिए चैप्टर 13 में कहा गया है, सरकार ने शिक्षा के सभी पहलुओं और व्यापक विचार करने के लिए 1964 में शिक्षा आयोग का गठन किया। आयोग ने 1966 में अपना प्रतिवेदन सरकार के समक्ष प्रस्तुत किया। यानी कि जो आयोग है शिक्षा आयोग, इसका गठन 1964 में हुआ था, लेकिन आयोग ने जो अपना प्रतिवेदन था वह 1964 में सरकार के समक्ष प्रस्तुत करते हुए राष्ट्रीय शिक्षा नीति की आवश्यकता पर बल दिया था। ओके, इतनी बात क्लियर हुई। भारत सरकार ने शिक्षा की राष्ट्रीय नीति के निर्धारण हेतु लगातार तीन राष्ट्रीय शिक्षा नीतियों का गठन किया था। तीन राष्ट्रीय शिक्षा नीतियों का गठन किया था। कौन कौन सी, आइए समझते हैं। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1968, जब कांग्रेस सत्ता में थी, इसका गठन कोठारी आयोग उन्नीस सौ चौंसठ छियासठ के सुझाव पर किया गया था। फिर आई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1979, जिसके बारे में आप लोगों ने नहीं पढ़ा होगा, नहीं जानते होंगे। जब जनता पार्टी सत्ता में आई, परंतु इसकी संस्तुतियाँ, इसकी जो रिकमेंडेशन थी, उनका कार्यान्वयन ना हो सका, उस पर काम ना हो सका, यह कागजों तक सीमित रह गई, इसलिए इसका कहीं भी कोई जिक्र नहीं है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 पुनः कांग्रेस सत्ता में आई, उस समय राजीव गांधी प्रधानमंत्री थे। राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो 1986 है, इसका दस्तावेज 12 भागों में विभाजित है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 के क्रियान्वयन हेतु सरकार ने 23 कार्यदल गठित किए थे। संसद में राष्ट्रीय शिक्षा नीति पर विचार विमर्श 1968 में प्रारंभ हुआ था। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 में ये घोषणा की गई थी कि प्रत्येक 5 वर्ष बाद इस नीति के क्रियान्वयन और उसके परिणामों की समीक्षा की जाएगी। 3 वर्ष बाद उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ नब्बे में ही इसकी समीक्षा के लिए राममूर्ति समीक्षा समिति 1990 का गठन कर दिया गया। आचार्य राममूर्ति समिति ने अपना प्रतिवेदन 26 दिसंबर 1990 को प्रस्तुत किया। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 में उन्नीस सौ पंचानवे तक सभी बच्चों को निःशुल्क शिक्षा सुलभ कराने की बात कही गई। भारत सरकार ने उन्नीस सौ बानवे में राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 में संशोधन करने के साथ साथ उसकी <coughs> सॉरी उसकी जो कार्य योजना थी उसमें भी कुछ संशोधन किए और उसे कार्य योजना उन्नीस सौ बानवे के नाम से प्रकाशित किया। ठीक है, कार्य योजना 1986 पूरे 24 भागों में विभाजित थी। जो कार्य योजना 1986 थी वह पूरे 24 भागों में विभाजित थी विभाजित थी। कार्य योजना उन्नीस सौ बानवे को 23 भागों में विभाजित किया गया है, ये आप ध्यान रखेंगे। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा चैप्टर नंबर 14। अब बात करते हैं यहाँ से हम एनईपी चैप्टर 14 में एनईपी 2020 है। आइए इस पर एक नज़र डालते हैं। इसको चैप्टर पेपर फर्स्ट है हमारा, उसमें भी हमने इसको पढ़ा था, और आपका जो पेपर सेकंड है इसमें भी एनईपी 2020 पूछी जाएगी। एनईपी 2020 के बाद हमारा नेक्स्ट चैप्टर आएगा जिसमें हम बात करेंगे, चैप्टर 15 बचा है अभी, एंड उसके बाद चैप्टर 16 बचा है, 17 भी बचा है। ठीक है, 17 लास्ट चैप्टर रहेगा। आइए एनईपी 2020 को डिस्कस करते हैं। देखिए एनईपी 2020, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020। मुश्किल हो रहा है क्लास कवर करना, मुश्किल हो रहा है।
नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 को भारत सरकार द्वारा 29 जुलाई 2020 को केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा मंजूरी दी गई। 29 जुलाई 2020 को इस नीति द्वारा विद्यालय और, और उच्च शिक्षा दोनों क्षेत्रों में बड़े पैमाने पर रूपांतरकारी सुधार के रास्ते खुल गए हैं। यह नीति 34 वर्ष पुरानी राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 को प्रतिस्थापित करेगी। इस राष्ट्रीय शिक्षा नीति में भारत द्वारा 2015 में अपनाए गए सतत विकास एजेंडा 230 के लक्ष्य 4 सतत विकास लक्ष्य यानी कि जिसको एस डी जी फोर कहा गया है, उसमें परिलक्षित वैश्विक शिक्षा के शिक्षा विकास के एजेंडे को अपनाया गया है, जिसके अनुसार विश्व में 2030 तक सभी के लिए समावेशी और समान गुणवत्तायुक्त शिक्षा सुनिश्चित करने और जीवन पर्यंत शिक्षा के अवसरों को बढ़ावा दिए जाने के लक्ष्य को ध्यान में रखा गया है। ये जो एन ई पी 2020 है हमारी, इसके अध्यक्ष पद्म विभूषण डॉक्टर के कस्तूरी रंगन है। समिति का नाम कस्तूरी रंगन समिति है और समिति का जो गठन है वो जून 2017 में किया गया तथा मई 2019 में राष्ट्रीय शिक्षा नीति का प्रारूप कैबिनेट में प्रस्तुत किया गया था। मंजूरी जो मिली वो 29 जुलाई 2020 को केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा इसको मंजूरी मिली थी। शिक्षा मंत्रालय की बात करें तो मानव संसाधन विकास मंत्रालय, ministry of human resource development जिसको एम एच आर डी कहा गया, इसका नाम बदल करके शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया है, जिसका उद्देश्य शिक्षा और सीखने पर पुनः अधिक ध्यान आकर्षित करना है। ठीक है, नेक्स्ट वन पॉइंट कहता है राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के तहत वर्ष 2030 तक सकल नामांकन अनुपात को 100% लाने का लक्ष्य रखा गया है। केंद्रीय और राज्य सरकार के सहयोग से शिक्षा के क्षेत्र पर जीडीपी के 6% हिस्से के सार्वजनिक व्यय का लक्ष्य रखा गया है। भारत सरकार नया राष्ट्रीय पाठ्यचर्या फ्रेमवर्क तैयार करेगी, जिसमें ई सी सी ई, स्कूल टीचर और प्रौढ़ शिक्षा को भी जोड़ा जाना है। राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी द्वारा उच्च शिक्षा संस्थानों में प्रवेश के लिए कॉमन एंट्रेंस एग्जाम का ऑफर भी होगा। और इसके मेन पॉइंट्स पर बात करते हैं। ई लर्निंग पर जोर देकर के पाठ्यपुस्तकों पर निर्भरता को कम किया जाना एन ई पी 2020 का उद्देश्य है। यह नीति स्वतंत्र भारत की तीसरी शिक्षा नीति है, जिसमें बुनियादी तौर पर परिवर्तन किए गए। वर्तमान शिक्षा नीति में टेन प्लस टू को हटा दिया गया, फाइव थ्री थ्री फोर के पैटर्न को अपनाया गया और स्कूली शिक्षा को 15 साल कर दिया गया है। अब ये जो फाइव थ्री थ्री फोर का स्ट्रक्चर है इसको डिवाइड किया गया है।
जैसे ये हमने आपको फर्स्ट पेपर में भी समझाया था। फाउंडेशन स्टेज है, फाउंडेशन स्टेज को तीन से आठ साल तक के बच्चों के लिए तैयार किया गया है, जिसमें तीन साल की प्री स्कूल शिक्षा और दो साल की स्कूली शिक्षा कक्षा एक और दो शामिल है। जो प्रिपरेटरी जो प्रीपरेटरी स्टेज है, इसमें आठ साल से ग्यारह साल तक के बच्चों को शिक्षा प्रदान की जाएगी, जिसमें कक्षा तीन से पाँच तक के बच्चों को शामिल किया जाएगा। जो मिडिल स्टेज है, इसमें कक्षा छः से आठ तक के बच्चों को शामिल किया जाएगा। ठीक है, इतनी बात क्लियर हुई। और जो सेकेंडरी स्टेज बचा, सेकेंडरी स्टेज में कक्षा नौ से बारह तक की कक्षा के बच्चों को शामिल किया जाएगा। अभी तक भारत, ठीक है, ये बात यहाँ तक क्लियर हो, यहाँ से आपका पॉइंट चेंज होता है। अभी तक भारत में डीम्ड राज्य और सेंट्रल विश्वविद्यालय के लिए अलग-अलग नियम थे, अब सभी के लिए एक समान नियम लागू होंगे। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के तहत तीन से अठारह साल तक के बच्चों को शिक्षा का अधिकार कानून 2009 के अंतर्गत रखा गया है। इससे पहले क्या था कि 6 से 14 वर्ष तक की आयु के बच्चों को मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान रखा गया था, अब 3 से 18 साल तक के बच्चों के लिए रखा गया है। उच्च शिक्षण संस्थानों में सकल नामांकन अनुपात को 26.3% वर्ष 2018 से बढ़ाकर 2035 तक 50% तक करने का लक्ष्य रखा गया है। इसके साथ ही देश के उच्च शिक्षण संस्थानों में 3.5 करोड़ नई सीटों को भी जोड़ा जाएगा। आइए चैप्टर 15 की बात करते हैं। हम लोग क्लास में लास्ट स्टेज पर पहुंच रहे हैं धीरे धीरे, ठीक है। समस्या है स्वास्थ्य वाले भी बड़ी समस्या तगड़ी है। देखिए चैप्टर 15 है, संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक संगठन United Educational Scientific and Cultural Organisation, जिसको यूनेस्को ने उन्नीस सौ तिरानवे में फ्रांस के डेलर्स की अध्यक्षता में 21वीं शताब्दी के लिए शिक्षा पर अंतर्राष्ट्रीय आयोग की नियुक्ति की। इस आयोग के अध्यक्ष के अतिरिक्त विभिन्न देशों के 14 सदस्य थे, जिनमें एक भारत के डॉक्टर करण सिंह भी थे। इस आयोग की रिपोर्ट सीखना आंतरिक खजाना, अ, सीखना यानी कि आंतरिक खजाना, लर्निंग द ट्रेजर विदिन के नाम से उन्नीस सौ छियानवे में प्रकाशित हुई। इसमें डेलर्स ने अपने अध्यक्षीय लेख में सर्वप्रथम ये स्पष्ट किया है कि मानव के व्यक्तिक एवं सामाजिक विकास में शिक्षा की अहम भूमिका होती है। ठीक है, डेलर्स आयोग के अनुसार एक बारहवीं शताब्दी की शिक्षा में चार आधार होंगे: जानना सीखना, करना सीखना, बनना सीखना और एक साथ रहना सीखना। Learning to know, learning to do, learning to be, learning to live together. आयोग के प्रतिवेदन के अध्याय चार में इन्हें शिक्षा के चार स्तंभ के रूप में प्रस्तुत किया गया है।
अब जैसे जो चार बताए गए हैं इसके आधार, इनको अलग-अलग समझते हैं। जैसे आपका जानना सीखने का सामान्य अर्थ ज्ञान प्राप्त करने और ज्ञान प्राप्त करने की विधियां विधियों दोनों को सीखने से है। डीलर्स आयोग के अनुसार हम जितना अधिक ज्ञान अर्जित करेंगे अपने पर्यावरण के अलग-अलग प्रकार के पहलुओं को उतना ही अधिक हम समझ सकेंगे। करना सीखना, सीखने का यह स्तंभ सीखने वाले के लिए व्यावहारिक कौशलों पर जोर देता है। अतः यह व्यावसायिक तकनीकी शिक्षा व कार्य कौशल प्रशिक्षण से जुड़ा हुआ है। बनना सीखना, इस प्रकार के सीखने की संकल्पना सर्वप्रथम यूनेस्को की 1972 की रिपोर्ट में की गई थी। ओके, डीलर्स रिपोर्ट में बनना सीखने का अर्थ है मानव बनना सीखना, कि एक अच्छा मानव कैसे बना जाए, बना जाता है, जिसे ज्ञान कौशलों व मूल्यों के अर्जन द्वारा व्यक्तित्व के बौद्धिक, नैतिक, सांस्कृतिक व भौतिक आयामों के समन्वित विकास द्वारा अर्जित किया जाए। एक साथ रहने से तात्पर्य संसार के समस्त व्यक्तियों के एक साथ रहने से है, एक दूसरे का सहयोग करने से है और शांति के साथ रहने से है। ठीक है, ये हमारा चैप्टर जो 15 था खत्म होता है। अब बात करते हैं चैप्टर 16 की। देखिए चैप्टर 16, विश्व में सर्वाधिक निरक्षर भारत में रहते हैं। पूरे विश्व में जो सबसे अधिक निरक्षर हैं, अनपढ़ हैं, वो भारत में है। इस अभिशाप से देश को मुक्ति दिलाने के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा पाने का अधिकार अंततः 1 अप्रैल 2010 को प्रतिस्थापित किया गया, 1 अप्रैल 2010 से लागू किया गया। अतः सन 2002 में संविधान के 86वें संशोधन द्वारा शिक्षा पाने के अधिकार को मौलिक अधिकारों में शामिल करने के लिए सन 2009 में निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा पाने का अधिकार अधिनियम 2009 पारित किया गया। शिक्षा अधिकार विधेयक को संसद ने 4 अगस्त 2009 को मंजूरी प्रदान की और 1 अप्रैल 2010 से शिक्षा का अधिकार लागू किया गया। इस अधिनियम के अनुसार 6 से 14 वर्ष तक के उम्र के सभी बच्चों को निःशुल्क व अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा पाने का अधिकार होगा। अधिनियम में छात्र शिक्षक अनुपात 30% निर्धारित किया गया है। इस अनुपात को प्राप्त करने के लिए 12 लाख प्रशिक्षित अध्यापकों की आवश्यकता होगी। निजी स्कूलों की 25% सीटें पिछड़े वर्ग के बच्चों के लिए आरक्षित किए जाने का भी प्रावधान किया गया है। शिक्षा का अधिकार अधिनियम के अंतर्गत शिक्षक को प्रत्येक सप्ताह पैंतालीस, सॉरी एक सेकंड प्लीज़, शिक्षक को प्रत्येक सप्ताह 45 घंटे विद्यालय में देने हैं। शिक्षा के अधिकार अधिनियम से संबंधित अनुच्छेद इक्यावन ए है। ओके, आगे बढ़ते हैं। अब ये चैप्टर हमारा जो 17 है वो लास्ट चैप्टर रहेगा, ठीक है। और जिन्होंने नोट्स ले लिए थे वो तो ठीक है, जिन्होंने नहीं लिए हो सकता अभी भी ले सकते हैं, ठीक है।
देखिए तो चैप्टर 17, डॉक्टर मनमोहन सिंह ने कहा, हम माध्यमिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण का लक्ष्य निर्धारित कर रहे हैं। ये स्पष्टता प्राथमिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण के बाद का अगला कदम है। ओके, ठीक है। राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान आरएमएसए भारत सरकार की एक फ्लैगशिप योजना है जो मार्च 2009 में माध्यमिक शिक्षा तक पहुंच बढ़ाने और इसकी गुणवत्ता में सुधार के लिए शुरू की गई। आरएमएसए योजना का मुख्य कार्य क्षेत्र माध्यमिक शिक्षा के क्षेत्र हर प्रकार के सुधार से है, जिसमें स्कूल अध्ययन, कक्षा स्तर पर गुणवत्ता व क्षमता सुधार भी शामिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन के पॉइंट कहता है, माध्यमिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण हेतु आरएमएसए कार्यक्रम चलाया गया। आरएमएसए कार्यक्रम क्यों चलाया गया? तो माध्यमिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण हेतु आरएमएसए चलाया गया। ओके, एंड जो हमारा डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसमें जो टेलीग्राम चैनल है उसका भी लिंक है, जो हमारा ट्विटर है उसका भी लिंक है, और जो स्टूडेंट हमारे साथ इंस्टाग्राम पर जुड़ना चाहते हैं उसका भी लिंक है। आप हमारे साथ इंस्टाग्राम पर भी जुड़ सकते हैं। आरएमएसए द्वारा वर्ष 2017 तक शत प्रतिशत सकल नामांकन दर प्राप्त करने का लक्ष्य रखा गया है। ई पाठशाला सुविधा जो है वो 2015 में शुरू हुई। ई पाठशाला की सुविधा सन 2015 में शुरू हुई। ठीक है, तो प्यारे दोस्तों क्लास कैसी रही कमेंट करके जरूर बताइएगा। एंड आप चाहें तो हमें इंस्टाग्राम, ट्विटर और आपका जो टेलीग्राम है वहाँ भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं। तो आप सभी को बेस्ट ऑफ लक एंड भगवान की कृपा रहेगी तो जितना हमने पढ़ा है, पढ़ाया है, जितना आपने पढ़ा है, पूरा पेपर आपको वहीं से मिलेगा। अपने कॉन्फिडेंस लेवल को अच्छा रखिएगा, अपने आप पर विश्वास रखिएगा कि जो आपने पढ़ा है पेपर में आप उसको अच्छा कर पाएंगे और पेपर में आपको वही मिलने वाला है। ठीक है, तो आशा और विश्वास बहुत बड़ी चीज़ होती है। अपने कॉन्फिडेंस को, आशा विश्वास को मजबूत बना के रखिएगा। ठीक है, पेपर आपका बहुत अच्छा होगा। Best of luck, thank you so much.